बड़ी ख़वर करों बूपेश राद्बूर चे बूपेश केविनेट की बैटक शुरू हो गई है बैटक में धान ख्रेदी और नई धोगनिदी पर चर्चा की जा रही है बैटक में बज़र प्रस्ता पर भी विचार किया जा सकता है सिर्पूर को अंतराष्टिय परेटक इस्तल बनाने को भी लेकर मंतन होगा तो बड़ी ख़वर सक्टिजगर की राज़साई रैपूर से जा पर भूपेश केविनेट की एहम बैटक चल दी है बैटक में बज़र प्रस्ता पर भी विचार हो सकता है सिर्पूर में अंतराष् कि अग्यार के लिए हमारे साथ रैपूर से हमारे समधाता रूपेश गुपता फूर लेन प्रूपेश भूपेश केविनेट की बैटक हो रही है क्या पोच गोष्णा इस बैटक के बाद होंगी देखिए जो महत्वण मुद्धे हैं जिन पर इस बैटक में चार्चा होनी है वो है आगामी बजट जो की अब पेश किया जाएगा कुछ दिन के बाद और इसके अलावा जो दूसरी महत्वण चीज़ है वो धान खरीबी इसमें से एक मसला यह है कि धान खरीबी की जो तारीक है 15 फरवरी क्या उसे बढ़ाया जाए है हाला कि इसको लेकर कि अलग अलग राय है एक पक्ष यह कहता है कि खरीद अधिक्तम की जा चुकी है और 15 तारीक तक जो टार्गेट है वो पूरा कर लिया जाएगा लेकिन दूसरा पक्ष यह मानता है कि चुकी बीच में बारिष हुई है और तमाम दिक्कते किसानों को हुई है लहाजा तारीक बढ़ानी चलिए तो यह कहा जा रहा है कि एक हफ़ते मियाद बहाई जा सकती है कैबिनेट इस पर मुहर लगा सकती है दूसरी महतपुन चीज की जो बजट है बजट में अलग-अलग विभाद तो बजट को मंजूरी इस कैबिनेट में मिल सकती है और तीसी महतपुन चीज की नई जो अद्यू की किनिती है उसको किस तरीके से लागू किया जाए इस पर भी चर्चा होनी है बैठक के लावा एक सिर्पुर विकास प्राधिकरण को लेकर के बैठक होनी है जिसमें सिर्पुर को साची की तरज पर अंतराश्टिय परेटन स्थल के रूप में विकसित करने पर भी चर्चा होगी तो कुल मिला करके जो बाते इस बैठक को लेकर के साबने आ रही है यही तीन-चार महत्वपुर मुद्धे हैं जिस पर चर्चा होनी है क्योंकि इसके बाद काविनेट की बैठक नहीं हो पाएगी क्योंकि मुक्षिमंत्री 11 तारीक से 10 दिन की यात्रा पर अमेरिका चले जाएंगे उसके साथ स्टीकर चन्दास महंत जाएंगे लेहाजा ये cabinet की बैठक को बजट पूर्व जो cabinet की बैठक होती है बजट को अप्रूवल होता है उसी को लेकर के ये बैठक बलाएगी पुपेश बजट पेश होने बाला है सरकार का दूसरा अपने कारिकाल का बजट होगा तो ट्याग में फिरनने ती इस बजट को लेकर बनेगी देखे फिल्हाल बजट का जो सेशन है विधान सभा के करीब एक महिने का है और इससे पहले मुक्य मंत्री बुपेश बगिन ने अलग-अलग विवाग के मंतियों के साथ चर्चा की है और ऐसा हुई हुआ है कि वाटस अप नंबर और मेल के जरिये आम लोगों की रायदी मांगी गई है इस बजट को लेकर के तो बहुत सारे सुझाओं है जिन पर चर्चा होनी है और मुटितार पे अब बजट का स्वरूप तैकर लिया गया है उसका साइस क्या रहिए कि इस बार का जो बजट होगा वो अनुपूरत मिला करके पिस्खले साल एक लाँ करोड़ से पार हुआ था लैकिन ये माना जा रहा है कि इस बार मुख्य बजटी करीब एक लाँ करोड का होगा तो ये अपने आपने एक इतिहासिक बात होगी कि 36 गड़ 20 साल के अपने सफर में भी एक लाग करोड के बजट पहुंच जाएगा बजट का ये सलसिला 3000 करोड से शुरू हुआ था जब 36 गड़ के हिस्से जब मतिप्रदिश से 36 गड़ अलग हुआ था और आज इसका साइस करीब एक लाग करोड का हो चुका है चले बहुत शुक्रिया रुपेश जान का रिसान जा करने के लिए